पुरानी एक मठिया थी, छोटी मठिया थी, जिसमें श्री श्री एक हज़ार आठ बालक दास बाबा रहते थे। जब ददरी मेला की शुरुआत से पहले ही कार्तिक के महीने में, कार्तिक के पहले दिन ही वो यहाँ निवास करते थे, लेकिन अब वो मठिया गंगा में विलीन हो गई। हम जिस जगह पे खड़े हैं यहाँ से एक किलोमीटर अंदर उस स्थान पे जहाँ गंगा की धारा बह रही है, उस स्थान पे एक मठिया हुआ करती थी और उस मठिया पे लगभग हमें लगता है कि कई वर्ष तक बालक दास बाबा अपने शिष्यों के साथ वहाँ आते थे कार्तिक के दिनों में और पूजन पाठ करते थे। एक विशाल भंडारा का भी आयोजन होता था। कार्तिक महीने में जब कार्तिक पूर्णिमा होता था तो उस समय दीप उत्सव बड़े से बड़े आयोजन होते थे, लेकिन अब सब कुछ बदल गया है। अब गंगा ने अपना रास्ता बना लिया है। अब उस जगह पर जहां लाखों लोग के कदम पड़े हों, उस जगह पर जहां प्रशासनिक अधिकारी से लगाए नेता, पत्रकार, साहित्यकार, कलाकार सभी लोग आए हों, कभी यहाँ कुटिया, कभी यहाँ मंदिर, कभी यहाँ विशाल चीज़ें होती थी, लेकिन आज सब कुछ गंगा में बह रहा है। तो यानी गंगा ने अपना स्थान बना लिया है। तो देखा जा रहा है कि यहाँ से थोड़ी दूर पे एक सड़क है, उस सड़क से गंगा की दूरी बहुत कम है। तो बालक दास बाबा इस दुनिया में नहीं है, लेकिन उनकी यादों में आज हम यहाँ हैं। आज उनको हम देख रहे हैं, उनको हम याद कर रहे हैं। आइए बात करते हैं, उनके शिष्य लोग हैं यहाँ उस आश्रम पे, कुछ बातें होंगी। आइए, नमस्कार। ये कटान कब से हुआ है?
ये हो गया एक, एक महीने पहले से।
अच्छा, इसके पहले जहाँ आप खड़े हैं, इसके पहले बाबा का आश्रम, वो जो कुटिया थी जहाँ बाबा रामदास बा, बाबा आते थे, बालक दास बाबा, तो यहाँ कितना दूर अंदर था वो?
जी। वो अंदर एक किलोमीटर दूरी पर थे उनके बगान।
जी।
वो गंगा जी में बह गया।
गंगा कितनी पुरानी थी वो जगह?
वो बहुत पुरानी ज़मीन थी।
जगह थी। तो आइए, अभी जो पानी घटा है कितने दिन पहले घटा है ये?
ये तो पानी तीन रोज से घटा है, न तो ऊपर लबालब था।
तीन रोज से घटा है। तो जहाँ आप पहली गंगा कितना दूर बहती थी, यहाँ से कितने किलोमीटर अंदर
एक किलोमीटर है ये दूरी पर पानी घट के चला जाएगा।
चला जाएगा? जब पानी घटेगा तो एक किलोमीटर यहाँ से और बढ़ जाएगा।
हाँ, एक किलोमीटर दूरी पर चला जाएगा।
चलिए अब हम चलते हैं बाबा के उस जगह पर, श्री श्री एक अठा, श्री श्री एक हज़ार आठ श्री बालक दास बाबा जी, राम बालक दास बाबा जी के उस जगह पर जहाँ वो आते थे। आज भी ये जगह पे हम जहाँ हैं उनके चरण पड़े थे। हम इसको धरती को प्रणाम करते हैं, गंगा तट को, जहाँ राम बालक दास बाबा के चरण पड़े थे। वो लोगों के बीच में वो प्रसाद भी देते थे और आशीर्वाद भी देते थे, मंगल कामना भी करते थे सबके लिए, ख़ासतौर पे भृगु क्षेत्रवासियों के लिए। उनके मन में हमेशा ये होता था कि भृगु क्षेत्र में जो भी श्रद्धालु, जो भी लोग आए, इस अगर उनके आश्रम में या उनके पास आ जाते थे तो वो उनके हाथ में कुछ न कुछ ज़रूर होता था, चाहे प्रसाद हो या कुछ आशीर्वाद हो। तो एक पुरानी परंपरा को निभाया जा रहा है। इस परंपरा में तमाम लोग सहयोग करते हैं। कोई लकड़ी देता है, कोई चावल देता है, कोई आटा देता है, कोई घी देता है, कोई गैस देता है, कोई लाइट की व्यवस्था करता है, कोई पानी की व्यवस्था करता है, कोई रहने खाने की व्यवस्था करता है, कोई टेंट की। सभी भक्तों द्वारा यहाँ पे एक व्यवस्था होती है। उस व्यवस्था में सबकी भागीदारी होती है, सब लोग सहयोग करते हैं। आप देख सकते हैं संतों के लिए यहाँ पे इसमें संत लोग रहेंगे इस जगह पर, ठीक है। और फिर इसके बाद यहाँ पे आ, भोजनालय की व्यवस्था है, यहाँ प्रसाद तैयार होंगे। और आप देख सकते हैं भृगु क्षेत्र, कार्तिक मास, कल्पवास, खालसा, सीताराम आश्रम, ये लकड़ियाँ हैं जिससे भो प्रसाद तैयार होंगे। आइए बाबा का वो जगह है जी, बाबा आए हैं तो बाबा बा ये बाबा का जगह है जहाँ बाबा विश्राम कर रहे हैं। आ, यहाँ पे उस जगह पर हम आ गए हैं जहाँ बाबा विश्राम कर रहे हैं। आ, ये बहुत ही पवित्र स्थली है, ठीक है। बाबा आराम ही करने दीजिए, सो रहे होंगे। तो फिर आगे चलते हैं हम उस जगह पर जहाँ पे संतों ने डेरा डाला है और गंगा के किनारे वो तपस्या कर रहे हैं इस भृगु क्षेत्र की सलामती के लिए। और दुआ भी दे रहे हैं, सब अच्छा हो, सब मंगल हो। हाँ, तो इसमें सुबह से कितने लोग आ गए हैं अभी?
सुबह से पंद्रह बीस लोग आए।
अच्छा, लोग गंगा स्नान सुबह करते हैं और प्रसाद लेते हैं। तो आज प्रसाद में क्या क्या रहा?
आज फलाहारी में प्रसाद है प्रसाद आप भी पा लीजिए।
अच्छा, फलहारी में। हाँ, फल हम हैं तो फिर हम आपसे जुड़ेंगे। हमारे साथ कैमरामैन राजू, मैं रोशन जायसवाल इस समय भृगु क्षेत्र गंगा किनारे हूँ, जहाँ कार्तिक के महीने में कार्तिक पूर्णिमा के अवसर पर एक बड़े दीप उत्सव का आयोजन होता है, गंगा स्नान का आयोजन होता है। आ, ये वो जगह है जहाँ ये ठाकुर जी इसमें रहते हैं। ठाकुर जी का ये छोटा सा मंदिर है जो गंगा किनारे हर साल कार्तिक मास में बनता है। तो ठाकुर जी अभी विश्राम कर रहे हैं। आ, फिर हम आपसे जुड़ेंगे, तब तक के लिए इतना ही। देखते रहे Ballia Aajkal. मैं रोशन जायसवाल, नमस्कार।